दोस्तों 4000 के कैटेगरी में दो ऐसा स्मार्ट वॉच अभी हो गया है जिसको आपको कंपेयर जरूर से करना चाहिए लेने से पहले। उसका नाम है रेडमी का वॉच, जो कि काफ़ी जल्दी और बहुत जल्दी रिलीज हुआ है और आपके पास मार्केट में अवेलेबल amazfit का bip u है। जी हाँ, दोनों का प्राइस 3999 है और काफ़ी हद तक दोनों आइडेंटिकल है, लेकिन आपको एक डिसीजन लेना है कि कौन सा स्मार्ट वॉच ले, तो ये video आपके लिए है। लेकिन video में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट जरूर से करूंगा, चैनल पर अगर नए हैं, video अच्छा लगता है तो लाइक शेयर जरूर से करके जाइएगा, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक एंड सजेशन जरूर से शेयर कीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर सिंपल से बात करते हैं, दोनों का लुक फील सब चीज़ बात करेंगे, डिज़ाइन बात करेंगे, क्या है, कैसा मिलता है और क्या-क्या आपको एक्स्ट्रा इसमें बेनिफिट मिलता है। सिंपल से बात करते हैं, अगर, अगर दोनों डिवाइसेस की प्राइस की, तो यहाँ पर दोनों का प्राइस सेम है एकदम 3999। अब बात करते हैं थोड़े अलग बात पर, जैसे सबसे पहले आता है इसका डिज़ाइन, और दोनों का जो डिज़ाइन है बहुत हद तक आप कह सकते हैं आइडेंटिकल है। यहाँ पर अगर बात करते हैं थोड़े से वेट्स की, जी हाँ वेट्स की भी बात करना जरूरी है क्योंकि भाई आप हाथ में पहनेंगे तो कितना वजन है ये भी तो आपको समझना होगा। तो amazfit U जो आता है 31 ग्राम का, और अगर रेडमी की बात करते हैं तो ये आता है 35 ग्राम का। अगर बात करते हैं इसके डिज़ाइन की, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको फ्लैट डिज़ाइन देखने मिलेगा रेडमी में, लेकिन अगर amazfit की बात करता हूँ तो यहाँ पर थोड़ा कर्व्ड जो है डिज़ाइन है वो देखने मिलेगा। तो डिज़ाइन के मामले में दोनों काफ़ी हद तक नेक टू नेक है और आप किसी को भी पसंद कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले की बात करते हैं तो यहाँ पर दोनों में मिलता है 1.4 इंच का टच पैनल, जी हाँ, जिसको आप कंट्रोल कर सकते हैं 1.4 इंच का। यहाँ पर बात करते हैं थोड़ा सा बेजल दोनों में देखने मिलेगा, लेकिन यहाँ पर जो क्राउन है वो आपको देखने मिलेगा amazfit के सर के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा ये पंची कलर देता है और थोड़ा अच्छा लगता है डिस्प्ले के मामले में, एकदम ऑनेस्ट बात किया जाए तो। यहाँ पर बात करते हैं कुछ अदर फीचर्स की, तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, यहाँ पर आपको इजी से समझ में आएगा कि आपका जो amazfit एंड रेडमी है दोनों में कुछ कुछ डिफरेंस है। लाइक सबसे पहले बात करते हैं तो यहाँ पर रेडमी में आपको मिल जाता है डेडिकेटेड जीपीएस, जैसे कि आपको amazfit में नहीं मिलता है। ये अपना जो स्मार्टफोन का जीपीएस है उसी को यूज़ करके ट्रैकिंग का यूज़ करता है या काम करता है। और अगर बात करते हैं कुछ स्मार्ट फीचर्स की, तो ये स्मार्ट वॉचेस हैं, तो यहाँ पर आपको दोनों में आपको कॉल पिक करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। दोनों में आप क्या कर सकते हैं, कॉल डिस्कनेक्ट कर सकते हैं और साइलेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी भी कॉल पिकअप वाला जो फीचर्स है वो नहीं देखने मिलेगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा कमी है, इसको आपको ध्यान देना चाहिए। दोनों का अगर फेसेस की बात करते हैं तो रेडमी में आपको 200 फेस मिल जाता है, जो स्मार्ट वॉच का फेस होता है वो, और वहीं पर अगर amazfit की बात करता है तो वो आपको मिलता है 50, जी हाँ, ये 50 वॉचेस का मिल जाता है। तो आप दोनों को इस तरीके के जो चीज़ें हैं, जिसको अगर ज़्यादा स्मार्ट वॉचेस का आपको फेस, स्मार्ट वॉच का फेस आपको चेंज करना होता है या चेंज डे बाय डे करना चाहते हैं तो उसके लिए तो रेडमी तो बेनिफिट है, और जीपीएस का भी जिसको यूज़ ज़्यादा है उसके लिए भी रेडमी बेनिफिट है। लेकिन दोस्तों अभी आप क्राउन रेडमी के ऊपर तो गया है, लेकिन अभी आप डिसीजन नहीं लेंगे क्योंकि video का अंत तक आप समझ में आ जाएगा आपको कि कौन सा बेस्ट है।
तो दोस्तों इसके साथ ऐड करता हूँ कि इनका जो ऐप है वो कितना ईजी है और कैसा आपको फील होगा। तो रेडमी का जो ऐप है वो Xiaomi का वियर ऐप है जो एकदम इजी है और आप कह सकते हैं कि बहुत इजी से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। वेयर एज अगर बात करते हैं amazfit की, तो यहाँ पर जेप एस ऐप है जो कि थोड़ा सा ट्रिकी है एज कंपेयर टू रेडमी का वाला का। तो यहाँ पर भी आपको एज रेडमी में देखने मिलेगा। लेकिन अब बात करते हैं कुछ हेल्थ रिलेटेड फीचर्स की, तो यहाँ पर आपको मिल जाता है काफ़ी ज़्यादा 11 स्पोर्ट्स मोड मिल जाता है जिसमें आपको काफ़ी कुछ बेनिफिट मिल जाएगा। मान लीजिए आप स्विम करते हैं, अलग-अलग तरीके के स्पोर्ट्स खेलते हैं, हाइकिंग करते हैं, रनिंग करते हैं, तो इस तरीके का जो स्पोर्ट्स मोड होता है वो सारे आपको मिल जाता है। अगर वेयर इज़ अगर बात करता हूँ सिंपल सा amazfit के, तो यहाँ पर 60 प्लस स्पोर्ट्स मोड है जो कि काफ़ी अच्छा है। और अगेन मैं बता दे रहा हूँ, amazfit आपका जो फ़ोन का जीपीएस है उससे आपको ट्रैक करता है, यानी जो आ, आपको एनालिटिक्स शो करेगा वो आपके फ़ोन के जीपीएस को यूज़ करके देगा। तो यहाँ पर सिंपल सा है, अगर स्पोर्ट्स मोड की ही बात करते हैं और वेरियस मोड की बात करते हैं तो amazfit ज़्यादा ही यहाँ पर देता है, तो ये एक अच्छी बात है। अगर बात करते हैं कंपेयर टू बैटरी लाइफ, तो यहाँ पर क्लेम ऐसा किया जा रहा है रेडमी की तरफ से 10, और वेयर एज अगर बात करते हैं amazfit का तो ये 9 दिन का बोलते हैं। लेकिन अगर मैं देखूं प्रैक्टिकल लाइफ में हमारे जो फ्रेंड ने amazfit यूज़ किया है वो अराउंड 2 वीक तो आराम से चल जाता है उनका मॉडरेट यूज़ में उनका स्मार्ट वॉच, तो कोई भी बैटरी में दिक्कत नहीं होगा, दोनों नेक टू नेक है, तो यहाँ पर क्राउन नहीं मिलेगा। अगर कंक्लूजन की बात करते हैं तो कंक्लूजन है सिंपल सा है, दोनों बहुत आइडेंटिकल है, बहुत दोनों बहुत ही एक दूसरे को कंपटीशन दे रहा है। लेकिन अगर आप एज माने तो amazfit यहाँ पर लेके जाता है। सीधा मैं अपने पॉइंट पे बात करता हूँ तो यहाँ पर जो दिखा यहाँ पर सुपीरियर है amazfit, लेकिन अगर बात करते हैं रेडमी के, वो भी, भी काफ़ी कमाल है क्योंकि वहाँ पर कस्टमाइजेशन आप ज़्यादा कर सकते हैं, जीपीएस डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। वेयर अगर बात करते हैं फीचर्स की तो हेल्थ ट्रैक और आप ब्लड ऑक्सीजन ये सब आपको देखने मिल जाता है, और amazfit का जो ओएस है वो थोड़ा सा स्मूथ है। तो ये सारे जो चीज़ें हैं आप आराम से देखिए, समझिए और अपना डिसीजन लीजिए। लेकिन मेरा जो पिक रहेगा अभी amazfit रहेगा। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको क्या लगा, आप किसके ऊपर ज़्यादा प्रेफर करेंगे। जी हाँ, मैं मिलूंगा किसी और एक वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपने सेहत का ख्याल रखिए। Thank you, bye bye, be safe.